चलिए आज बनाते हैं बहुत ही आसान और टेस्टी सी aloo ki sabji, जिसे बनाने में सिर्फ 10 मिनट लगेगा, ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा और बहुत ही टेस्टी सी आलू की सब्ज़ी जो है बनके तैयार हो गई, हो जाएगी। तो चलिए टाइम ना ज़ाया करते हुए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देखिए एक कढ़ाई लिया है मैंने, उसमें तेल डालूँगी मैं एक बड़े चम्मच के करीब। तेल जब गर्म हो जाए तब हम इसमें ज़ीरा डालेंगे और ज़ीरा जब चटक जाए तब हम इसमें डालते हैं प्याज। तो ये एक छोटा सा प्याज है जिसे मैंने बारीक बारीक काट लिया है, इसे डालेंगे हम और प्याज को जो है अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे। जब तक ये प्याज हमारी फ्राई हो रही है, यहाँ पे हम कुछ मसाले ले लेते हैं। जैसे कि यहाँ पे देखिए मैंने दही लिया है, ये चार से पाँच टेबल स्पून दही होगा वो लिया है। साथ में मैंने डाला है एक टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, आधा टेबल स्पून हल्दी, एक टेबल स्पून धनिया पाउडर और एक टेबल स्पून जो है लाल मिर्च का पाउडर लिया है। ये सारे मसाले को हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। साथ ही में हम इसमें डालेंगे अभी आधा चम्मच इसमें गरम मसाला पाउडर और इसे भी मिक्स कर लेंगे और सारी चीज़ों को दही के साथ अच्छे से मिक्स करके हम इसे साइड में रख देंगे। तो जब तक ये देखिए यहाँ पे हमारा प्याज भी अच्छे से फ्राई हो रहा है। तो प्याज देखिए फ्राई हो चुके हैं। तो अब इसमें हम, हम डालते हैं आलू। तो आलू को इस तरीके से मैंने काट लिया है और ये तीन चार से पाँच आलू है मीडियम साइज़ के, इसे इस तरीके से काट लिया है और साफ से धो के हम इसमें ऐड करेंगे। और आलू डालने के बाद आलू को जो है हम थोड़ा सा फ्राई करेंगे। 20 से 30 सेकंड के लिए हम इसे हाई फ्लेम पे फ्राई करते हैं। इससे जो है aloo ki sabji बहुत टेस्टी बनती है और आलू जो है खाने में टेस्टी लगता है। तो जब आलू फ्राई हो जाए हमारे, उसके बाद में हम ये जो दही का पेस्ट बना के रखे थे सब मसालों का, उसे डालेंगे और इसे अच्छे से हम मिक्स करते हैं। तो चलिए अब नमक बारी है नमक डालने की, तो नमक भी डाल लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे हस्बे ज़ायका नमक डाला है। नमक डाल के हम जो है अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम जो है आलू को पकने रखेंगे। बस और कोई मसाले नहीं डालना है, बस बेसिक से मसाले मैंने डाले हैं। तो ये डाल के हम ढक्कन लगा देंगे और आलू को पकने रखेंगे। तो यहाँ पे देखिए पाँच मिनट के बाद खोल के मैं चेक कर रही हूँ, दही का पानी जो है काफ़ी हद तक सूख गया है, देख सकते हैं आप। तो बस अब हम ढक के इसे पाँच मिनट और पका देते हैं ताकि आलू जो है हमारे कम्प्लीटली गल जाए। देख सकते हैं आप आलू बहुत अच्छे से मसाला जो है सूख गया है और अच्छे से मसाला हमारा पक चुका है। तो उसके बाद अब हम इसमें डालते हैं धनिया के पत्ते।
धनिया के पत्ते डाल के हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। फ्रेंड्स, ये आलू की सब्ज़ी बहुत टेस्टी लगती है, जो हमने दही डाल के बनाया है तो हल्का हल्का सा खट्टापन, तो ये इसे आप जो है पूरी रोटी, सब्ज़ी, पराठे किसी के भी साथ खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी और यम्मी लगता है। तो देखिए मैंने हल्का सा पानी डाल दिया है थोड़ा चटपटा रखने के लिए, बहुत सूखा अच्छा नहीं लगेगा, मुझे रोटी के साथ खाना है तो इसलिए यहाँ पे मैंने हल्का सा पानी डाला है। और अभी मैं इसे जो है पाँच मिनट पका लूँगी ढक्कन लगा के। पाँच मिनट के बाद आप देख सकते हैं ये हमारी आलू की सब्ज़ी जो है बहुत अच्छे तरीके से बन चुकी है। तो अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देते हैं और आप देख सकते हैं वीडियो में कितना बेहतरीन और लाजवाब जो है ये आलू की सब्ज़ी बन के तैयार हुई है। बहुत ही टेस्टी बनती है फ्रेंड्स, एक बार आप भी ज़रूर इस तरीके से बना के ट्राई कीजिएगा। और लास्ट में देखिए मैं चेक कर रही हूँ कि आलू गले हैं कि नहीं, तो देख सकते हैं आप आलू जो है अच्छी तरीके से गल चुके हैं। रेसिपी अच्छी लगी होगी तो चैनल
सब्सक्राइब कर लीजिएगा।